माँ बाप ने इन्हें नाम दिया था कंवलजीत, लेकिन फिल्म इंडस्ट्री ने इन्हें बना दिया paintal. जाने कितनी ही फिल्मों में paintal साहब ने अपनी कॉमेडी से दर्शकों को खूब हंसाया, लेकिन paintal साहब के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी उनके चाहने वालों के पास भी नहीं है। kissa tv पर आज पेश है actor kanwarjit paintal की कुछ अनसुनी कहानियां। दिल्ली की गलियों से निकलकर कैसे actor kanwarjit paintal मुंबई में इतना बड़ा मुकाम हासिल कर सके, इनके बारे में आज कई दिलचस्प और रोचक बातें हम और आप जानेंगे। पहली कहानी, paintal का पूरा नाम kanwarjit paintal है, लेकिन जब ये फिल्म इंडस्ट्री में नए नए आए थे तो इन्हें लगा कि इनका असली नाम kanwarjit paintal काफ़ी पारंपरिक और याद रखने में मुश्किल नाम है। इन्होंने काफ़ी सोचा कि ये अपने लिए कौन सा फिल्मी नाम चुने और आखिरकार इन्होंने अपने सरनेम paintal को अपना फिल्मी नाम बनाने का फैसला किया। दूसरी कहानी, paintal को बचपन से ही एक्टिंग का चस्का लग गया था। स्कूल के दिनों से ही ये एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में हिस्सा लेने लगे थे। छोटी उम्र से ही इन्होंने अपनी कॉलोनी में नाटक करने शुरू कर दिए थे। अपने घर के सामने एक सफ़ेद चादर बांधकर ये वहां शैडो प्लेज किया करते थे, जो इनके मोहल्ले के लोगों को बड़े पसंद आते थे। तीसरी कहानी, paintal के पिता किसी जमाने में लाहौर स्थित पांचोली आर्ट स्टूडियो के सीनियर कैमरामैन हुआ करते थे। बंटवारे के बाद इनके पिता अपने परिवार को लेकर दिल्ली शिफ्ट हो गए थे। इनके पिता जानते थे कि इन्हें कला के क्षेत्र में रुचि है, इसलिए जब ये बड़े हुए तो इनके पिता ने ही इन्हें सलाह दी कि तुम फिल्म इंस्टीट्यूट में दाखिला ले लो। पिता की सलाह मानते हुए paintal साहब ने Film and Television Institute of India में दाखिले के लिए अप्लाई कर दिया और किस्मत से इन्हें वहां दाखिला मिल भी गया। चौथी कहानी, एफ टी I I यानी Film and Television Institute of India Pune में एक्टिंग का ककहरा सीखते वक्त कई नामी कलाकार paintal के साथ ही पढ़े थे। जयाप्रदा, डैनी डेंगजोंगपा और अनिल धवन जैसे कलाकार एफ टी I I में इनके जूनियर हुआ करते थे, जबकि सुरेश चटवाल इनके सहपाठी थे। वहीं नवीन निश्चल और शत्रुघ्न सिन्हा इनके सीनियर हुआ करते थे। पांचवी कहानी, paintal का फिल्मी करियर उन्नीस सौ सत्तर में आई फिल्म उमंग से शुरू हुआ था। उस फिल्म में दिग्गज डायरेक्टर सुभाष घई ने भी काम किया था और जिस वक्त paintal ने यह फिल्म साइन की थी उस वक्त वो एफ टी I I से पास ही हुए थे। हालांकि बहुत ही कम लोग इस बात से वाकिफ हैं कि paintal साहब ने पहली दफ़ा एफ टी I I में ही बनी राखी राखी नाम की फिल्म में एक्टिंग की थी। वो फिल्म महेश कौल जी ने बनाई थी। हालांकि वो फिल्म कभी कमर्शियली रिलीज नहीं हो सकी थी। छठी कहानी, paintal ने गुलजार साहब की फिल्म मेरे अपने में भी एक बड़ा ही ज़बरदस्त किरदार निभाया था और उस फिल्म में इन्हें पहली और आखिरी दफ़ा महान मीना कुमारी जी के साथ एक्टिंग करने का मौका मिला था। मीना कुमारी जी को याद करते हुए एक इंटरव्यू में paintal जी ने बताया था कि वो बचपन से ही मीना कुमारी जी को फिल्मों में देखते थे। वो ख्वाब देखते थे कि काश जीवन में एक दफा मीना कुमारी को आमने सामने देख ले, लेकिन उनकी किस्मत ने उन्हें मीना कुमारी के साथ फिल्म में काम करने का मौका ही दे दिया। मेरे अपने फिल्म की शूटिंग के दौरान मीना कुमारी जी के साथ paintal जी का बहुत अच्छा रिश्ता बन गया था। सातवीं कहानी, फिल्म लाल पत्थर में पहली दफा paintal साहब ने अपने दौर के शानदार अभिनेता राजकुमार के साथ काम किया था। राजकुमार साहब अपनी रौबीली शख्सियत के लिए मशहूर थे। उनके कई ऐसे किस्से चर्चित थे जब उन्होंने किसी नए कलाकार की जमकर टांग खींची हो। लाल पत्थर में paintal साहब राजकुमार जी के नौकर बने थे। जब paintal पहली दफा राजकुमार से मिलने जा रहे थे तो काफी घबराए हुए थे, लेकिन जब ये राजकुमार के सामने पहुंचे तो उन्होंने बड़ी सहजता से इनसे बात की और इस तरह कुछ ही मिनटों में paintal साहब के मन में जो राजकुमार को लेकर घबराहट हो रही थी वो फुर्र हो गई। आठवीं कहानी, paintal साहब सत्ते पे सत्ता फिल्म में अमिताभ बच्चन के छह भाइयों में से एक थे। सत्ते पे सत्ता फिल्म का एक किस्सा शेयर करते हुए paintal जी ने एक दफा बताया था कि फिल्म का वो सीन जिसमें हेमा मालिनी सबको नहाने के लिए बोलती है वो कश्मीर में शूट किया गया था और जिस वक्त ये सीन शूट हो रहा था उस वक्त कश्मीर में बहुत ज़्यादा ठंड थी। ठंड की वजह से सारे कलाकार ये सीन टाल रहे थे, लेकिन डायरेक्टर राज सिप्पी ये सीन जल्द से जल्द शूट करने का दबाव बना रहे थे। आखिरकार एक दिन सब कलाकार ये सीन शूट करने के लिए तैयार हो गए और फिर जैसे तैसे ये सीन कंप्लीट कर लिया गया। उसके बाद अमिताभ बच्चन ने डायरेक्टर राज सिप्पी को भी पानी की हौज में फेंक दिया। उस दिन राज सिप्पी ने अमिताभ को खूब गालियां बकी थी। नवी कहानी, paintal जी के भाई gufi paintal को आपने बी आर चोपड़ा की महाभारत में शकुनी मामा के रोल में देखा होगा। gufi paintal जी भी एक जबरदस्त एक्टर हैं। उन्होंने अपनी जीवंत अदाकारी से शकुनी का किरदार अमर कर दिया। वैसे ये बात भी जानने लायक है कि एक्टिंग करने से पहले gufi paintal विज्ञापनों की दुनिया से जुड़े थे और उससे भी पहले वो डायरेक्टर एच एस रवैल के असिस्टेंट के तौर पर काम कर रहे थे। एच एस रवैल के बाद gufi paintal ने उनके बेटे राहुल रवैल के साथ भी काम किया था। महाभारत में gufi paintal के साथ ही paintal जी ने भी शिखंडी और सुदामा के किरदार निभाए थे। महाभारत का शिखंडी का किरदार भी एक अमर किरदार है। दसवीं कहानी, paintal जी ने अपने करियर में अब तक डेढ़ सौ से भी ज्यादा फिल्मों में काम किया है और वो अब भी एक्टिव हैं। इसके अलावा paintal जी छोटे पर्दे पर भी काफी सक्रिय रहे हैं। उनके निभाए महाभारत के शिखंडी और विक्रम बेताल के दगड़ू के किरदार आज भी लोग याद करते हैं। बात अगर paintal जी को मिले अवार्ड्स की करें तो उन्नीस सौ तिहत्तर में आई बावर्ची और उन्नीस सौ अठहत्तर में आई चला मुरारी हीरो बनने के लिए paintal साहब को Filmfare award for best performance in a comic role दिया गया था। paintal ने कुछ वक्त तक फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट में एक्टिंग विभाग के हेड के तौर पर भी काम किया था।